आज का हमारा टॉपिक है Miyawaki Forest Method क्या होता है, ठीक है। Miyawaki Forest क्या होता है पहले तो हम ये देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि इसका मेथड क्या होता है, ठीक है ना। हम इसको डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये अभी-अभी न्यूज़ में आया था, ठीक है। तो हम इसको हिंदी इंग्लिश दोनों में ही डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो देखो करंट न्यूज़ में क्या था। करंट न्यूज़ में यह आया है कि जो मनसा यूनिट है पंजाब पुलिस की, ठीक है, मनसा यूनिट की जो पंजाब स्टेट पुलिस है, उन्होंने अभी-अभी Miyawaki Forest डेवलप किया है, बनाया है। ये हम आगे देखेंगे ये क्या होता है। Afforestation के थ्रू। देखो Miyawaki Forest बनाना है तो Afforestation तो करना ही पड़ेगा। Afforestation का मतलब क्या होता है? पौधे लगाना, ठीक है, फॉरेस्ट बनाना, पेड़ लगा के फॉरेस्ट बनाना, ठीक है। उसके बाद बेंगलुरु में जो हेनाग्रा लेक है वो भी Miyawaki Forest के थ्रू अभी फिर से नया जीवन प्राप्त करने वाली है, ठीक है ना। तो ये था करंट न्यूज़ में, इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो क्या है ये, देखो पहले तो मैं ये बता दूं, ये Miyawaki Forest का जो कॉन्सेप्ट है ये इंडिया का नहीं है, ठीक है, ये है जापान का। 1970s में एक ये जो कॉन्सेप्ट है Miyawaki Forest का, वो अकीरा मियावाकी के द्वारा लाया गया था। इन्हीं के नाम पे आपको समझ में आ ही रहा होगा, इन्हीं के नाम पे ये नाम रखा गया इस मेथड का। अकीरा मियावाकी जो थी वो जापान के योकोहामा नेशनल यूनिवर्सिटी की इकोलॉजिस्ट यानी प्लांट इकोलॉजिस्ट और बोटेनिस्ट थी। बोटेनिस्ट कौन होते हैं? जैसे जूलॉजिस्ट होते हैं ना, जो लोग एनिमल्स पे, एनिमल्स की पढ़ाई करते हैं उनको जूलॉजिस्ट कहते हैं। बोटेनिस्ट वो होते हैं जो प्लांट, पेड़ पौधों की पढ़ाई करते हैं, ठीक है। तो वो बोटेनिस्ट हैं। उन्होंने ये जो कॉन्सेप्ट है इसको लाया था, जिसको Miyawaki Forest Method का नाम दिया गया उन्हीं के सरनेम पर, ठीक है। तो देखो ये एक तरह का माइक्रो फॉरेस्टेशन मॉडल है, मतलब छोटे-छोटे जगहों को फॉरेस्ट बनाना, ठीक है, छोटे-छोटे जगहों में पौधे उगाना, इसका एक मॉडल है, जिसकी वजह से क्या होता है अपने प्लेनेट में, अपनी पृथ्वी में प्लांट्स को डेवलप किया जाता है, मतलब फॉरेस्ट बनाया जाता है। आपको सबको पता है ना अभी कि डिफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। देखो जितना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन बढ़ रहा है, जितनी ज़्यादा बिल्डिंग्स बनाई जा रही है, उसके बाद दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर्स क्रिएट किए जा रहे हैं, उसकी वजह से जंगलों को काटना पड़ता है, ठीक है, पेड़ पौधे काटने पड़ते हैं ताकि जगह की कमी ना पड़े। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारे पृथ्वी में जो ग्लोबल वार्मिंग है वो बढ़ता जा रहा है, पेड़ पौधों की कमी होती जा रही है, जो कि हमारी डाइवर्सिटी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ना ही हमारे इन्वायरमेंट के लिए वो अच्छा है, ठीक है। इसी वजह से देखो ये Miyawaki Forest का जो कॉन्सेप्ट है ये अभी बहुत ज़्यादा इंडिया में भी लोग अपना रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, छोटी-छोटी जगहों को लेते हैं, छोटी-छोटी स्पेसेस को लेते हैं, वहाँ पर फॉरेस्टेशन करते हैं, माइक्रो फॉरेस्टेशन किया जाता है, मतलब वहाँ प-, पेड़ पौधे लगाए जाते हैं ताकि क्या हो, ग्रीन स्पेस बने हमारे प्लेनेट में, ठीक है। ये जो Miyawaki Forest का जो मेथड है, ये मॉडल है, ये कई सारे कॉन्टिनेंट्स ने इम्प्लीमेंट किया है। सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ हमारे इंडिया में या एशिया में ही है, ये कई सारे कॉन्टिनेंट्स ने अपनाया है, ठीक है। स्पेशली उन जगहों में अपनाया गया है जहाँ पर लैंड पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है, मतलब कि ज़मीन की कमी बहुत ज़्यादा है। देखो, जितनी बड़ी सिटी होगी, जितना डेवलपमेंट होगा जिस सिटी में, वहाँ पर फॉरेस्ट कवर उतना ही कम होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपको डेवलपमेंट करना है तो आपको पेड़ पौधे तो काटने पड़ेंगे। एक तरफ से ये जुर्म है, बट ऐसे कुछ लॉज हैं जिसके लिए, जिसकी वजह से आप पेड़ पौधे काट कर जगह लेकर ज़मीन आप, ज़मीन पे आप कंस्ट्रक्शन चालू कर सकते हो, ठीक है। इसकी वजह से जहाँ पर प्रेशर है लैंड पे बहुत ज़्यादा, वहाँ पर ये मियावाकी, अ, जो, अ, कॉन्सेप्ट है ये बहुत काम आता है, ठीक है। आप अगर ये Miyawaki Forest Method का अगर आप यूज़ करते हो और अगर आप फॉरेस्ट क्रिएट करते हो, छोटे-छोटे माइक्रो फॉरेस्ट क्रिएट करते हो, उससे क्या होता है कि जो इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन का जो इफेक्ट है, ठीक है, हार्मफुल इफेक्ट है, वो कम हो जाता है। फॉरेस्ट कवर अगर बढ़ेगा तो भाई इन्वायरमेंट भी तो हमारा अच्छा रहेगा, तो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन का जो इफेक्ट है वो नहीं होगा। क्लाइमेट चेंज को थोड़ा सा, अ, कंट्रोल करेगा, ठीक है। जिस तरीके से अपना क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जैसे गर्मी इतनी ज़्यादा, मतलब ग्लोबल वार्मिंग इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है, उस चीज़ को थोड़ा-थोड़ा कंट्रोल करेगा। बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करेगा, प्लांट्स को बचाएगा, ठीक है। एक्सटिंक्ट होने से कई सारे ऐसे प्लांट के पौधे के स्पीशीज़ भी लगाए जा सकते हैं जो अभी एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं, लुप्त होते जा रहे हैं, ठीक है। तो रेस्क्यू होगा प्लांट्स का, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि मियावाकी मॉडल से जो फॉरेस्ट बनाए जाते हैं उसमें पाँच से दस साल के अंदर, अ, प्लांट्स ग्रो हो जाते हैं, ठीक है। नॉर्मली अगर किसी जगह आप पेड़ पौधा लगाते हो, नॉर्मली फॉरेस्टेशन जो किया जाता है उसमें पच्चीस से तीस साल लग जाते हैं उसी लेवल का ग्रोथ होने में, जिस लेवल का ग्रोथ मियावाकी फॉरेस्ट से, Miyawaki Forest Method से पाँच से दस साल के अंदर हो जाता है। मतलब फ़र्क आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा है, ठीक है। देखो, मियावाकी मेथड को पॉटेड सीडलिंग मेथड भी कहते हैं, ठीक है। ये जो मेथड है ये ज़्यादातर कहाँ पर होता है, यूज़ किया जाता है अर्बन एरियाज़ में, मतलब शहरी इलाकों में, ताकि शहरी इलाकों में जो ग्रीन कवर है, जो प्लांट है, जो फॉरेस्ट कवर है वो बढ़े। क्योंकि भाई प्लांट, अ, सॉरी अर्बन एरियाज़ में स्पेस बहुत कम होता है, जगह नहीं होती। आप सबको पता है शहरी क्षेत्र में जगह की बहुत कमी होती है फॉरेस्ट के लिए, है ना। छोटे-छोटे गार्डन ही लोग बना सकते हैं, उतना ही है, ठीक है। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा मियावाकी मेथड जो है वो यूज़ कहाँ पे किया जाता है, शहरी इलाकों में यूज़ किया जाता है, क्योंकि शहरी इलाकों में छोटी जगह होती है, छोटे स्पेसेस होते हैं, तो माइक्रो फॉरेस्टेशन वहाँ पर आप कर सकते हो, ठीक है। इसमें क्या करते हैं कि जो प्लांट होते हैं उनको एकदम क्लोज, एक दूसरे से एकदम नज़दीक उनको वो किए जाते हैं, उगाए जाते हैं, ठीक है, ताकि ज़मीन पर सीधा सनलाइट ना पड़े। अगर ज़मीन पे सीधा सनलाइट नहीं पड़ेगा तो वीड ग्रोथ नहीं होगा, ठीक है। देखो वीड वो बिना मतलब का प्लांट होता है जो किसी काम का नहीं होता है, ठीक है ना। तो ज़मीन पे सीधी सनलाइट नहीं पड़ेगी तो भाई ग्रोथ होगा कहाँ से वीड का? तो वीड ग्रोथ से भी बचाता है। देखो ये क्या करते हैं, एकदम इतनी क्लोज प्लांट्स को लगाया जाता है उगाने के लिए ताकि उन प्लांट्स की वजह से ज़मीन पे सीधी सनलाइट पहुंच ही ना सके, तो वीड ग्रोथ को भी वो प्रिवेंट करता है, ठीक है। और एक खासियत क्या है, अगर आप मियावाकी मेथड से अगर आप फॉरेस्ट बनाना चाहते हो तो इसमें क्या होगा, आप सैपलिंग्स को लगा दो, मतलब पौधे को लगा दो छोटे छोटे, कुछ समय तक आप उसका मेंटेनेंस करो, देखभाल करो, ठीक है। उसके बाद जो पहले जो तीन साल होते हैं ना, फर्स्ट थ्री इयर्स, जैसे आपने आज प्लांट लगाया, अभी से तीन साल तक आप उसकी थोड़ी देखभाल करो, उसके बाद वो सेल्फ सस्टेनेबल हो जाते हैं, ठीक है। उनको किसी भी देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है, वो खुद ब खुद अपने ऊपर डिपेंड होते हैं और वो सही से उगने लगते हैं और बहुत ही अच्छा घना आपको ग्रीन कवर देते हैं, ठीक है। इसमें स्टेप्स क्या है, क्या करना होता है आपको मियावाकी मेथड से फॉरेस्ट बनाने के लिए। पहले आपको एक गड्ढा खोदना है, ठीक है, डगे पिट। उसके बाद क्या करना है कि वो जो पिट का जो डायमेंशन होगा, गड्ढे का जो डायमेंशन होगा, वो उस हिसाब से करना है जितना आपके पास स्पेस है, ठीक है। उसके बाद उस गड्ढे में आप एक लेयर नेचुरल वेस्ट का डाल दो। नेचुरल वेस्ट जैसे कि जो नारियल का छिलका होता है ना, कोकोनट शेल, उसको डाल दो। उसके बाद एक लेयर आप कंपोस्ट डाल दो, ठीक है। उसके बाद आप उसके ऊपर एक लेयर मिट्टी का डाल दो, तो आपका पूरा वो अच्छी तरीके से खाद बन गया। तो उसमें उसके बाद आप क्या करो, सैपलिंग को प्लांट कर दो और कुछ समय के लिए आप उसकी अच्छे से देखभाल करो, उसके बाद वो सेल्फ सस्टेनेबल हो जाता है। तो बहुत इजी है इस तरीके से मियावाकी मेथड से फॉरेस्ट बनाना। और सबसे मेन बात क्या है, आपके घर के पास अगर छोटी सी भी आपके पास जगह है ना, तो उसको भी आप ग्रीन कवर कर सकते हो। ग्रीन कवर का मतलब है फॉरेस्ट बना सकते हो, छोटा मिनी फॉरेस्ट वो अपने लिए, ठीक है। तो उससे देखो आप अगर छोटा सा भी अगर फॉरेस्ट आप बनाते हो ना, गार्डन जैसा भी, तो उसका भी बहुत बड़ा योगदान होगा हमारे इन्वायरमेंट पे, ठीक है। ऐसे कई सारे अभियान हमारे इंडिया में चलाए गए हैं जिसके तहत पौधे लगाए जाने चाहिए, ठीक है। ऐसा कहते हैं कि पौधे लगाइए, इतने करोड़ पौधे लगाए गए, कई सारे स्टेट्स ने ऐसा किया है। क्यों करते हैं? क्योंकि सबको पता है किस तरीके से अभी अपना जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ठीक है, वो किस तरीके से अफेक्ट कर रहा है लोगों को, ह्यूमंस को, किस तरीके की अजीब व गरीब बीमारियां फैल रही है, किस तरीके से एयर पॉल्यूशन बढ़ रहा है, ठीक है। इसी वजह से ग्रीन कवर होना बहुत ज़रूरी है प्लानट में, ठीक है ना। हमारे अर्थ में ग्रीन कवर होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसीलिए ये मेथड बहुत ही इजी है और इससे बहुत जल्दी हम फॉरेस्ट ग्रो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, हमने डिटेल में सब कुछ डिस्कस कर लिया है, ठीक है। Thank you.